नेशनल कॉन्फ्रेंस के पूर्व प्रोविंशियल प्रधान देवेंद्र सिंह राणा को लेकर Jammu Kashmir नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्किंग प्रेसिडेंट और पूर्व मुख्यमंत्री Omar Abdullah ने द वायर के साथ बातचीत करते हुए अपना दिल, हाल दिल बयान किया है। Omar Abdullah ने जहां पर यह कहा कि देवेंद्र सिंह राणा के पार्टी छोड़ने से पार्टी को कोई फर्क नहीं पड़ा, वहीं पर उन्होंने ये बात कही कि ज़ाती तौर पर उनके लिए एक बहुत बड़ा झटका है। वो चेहरे से, उन, उनके चेहरे से, चेहरे के भावों से लग रहा था कि वो दुखी हैं, परेशान हैं, हिल गए हैं। ऐ-, ऐसा कुछ हुआ है जो सोचा ही नहीं था, वो हो गया और उसके होने के बाद Omar Abdullah पूरा हिले हुए नजर आए। करण थापर ने जब ये सवाल पूछा कि देवेंद्र सिंह राणा के पार्टी छोड़ने के बारे में आपका क्या कहना है, तो उन्होंने कहा लोग पार्टियों में आते रहते हैं, पार्टियों से लोग जाते रहते हैं। देवेंद्र सिंह राणा पहले आदमी नहीं हैं जिन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस छोड़ी है, ना आखिरी आदमी होंगे जिन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस छोड़ी है। लोग आते रहेंगे, लोग जाते रहेंगे, लेकिन ये मेरा ज़ाती नुकसान है। उन्होंने कहा कि 22 साल तक मैंने एक रिश्ते में इन्वेस्ट किया, 22 साल तक मैंने एक रिश्ते को पानी दिया, मैंने एक रिश्ते को परवान चढ़ाया, मैंने एक रिश्ते में इन्वेस्ट किया और 22 साल की इन्वेस्टमेंट के बाद जब आपको ये पता चलता है कि वो साथी, वो हमसफ़र जिसके साथ आपने एक लंबा सफ़र तय करने का प्रोग्राम बनाया था, वो बीच रास्ते में निकलकर एक दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को, एक दूसरी आइडियोलॉजी के साथ जुड़ गया है, तो आप हिल जाते हैं। यही कुछ Omar Abdullah ने वायर के इस इंटरव्यू में कहा है। वायर का ये इंटरव्यू वायर के Youtube channel और उनके Facebook पेज के ऊपर भी आपको मिलेगा। करण थापर ने उनसे ये भी पूछा कि क्या आप दुखी हैं, तो उन्होंने कहा बिल्कुल दुखी हूं। दुखी क्यों नहीं हूंगा, मैंने एक दोस्त को शील्ड किया। ये बात उन्होंने कही, बरमला कही कि पार्टी के अंदर बहुत सारी साजिशें हुई, बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी, कॉन्स्पिरेसीज हुई, उन साजिशों से भी मैंने देवेंद्र सिंह राणा को बचाया। जब भी वो साजिशें हुई मैंने वो सारा बवाल पार्टी का जो अपने ऊपर लिया। पार्टी मुझे कहती रही, मैंने पार्टी की नहीं सुनी, मैंने अपने मन की सुनी और मैं देवेंद्र सिंह राणा के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ा रहा। और आज मुझे ये लग रहा है, लग भी नहीं रहा है तो मैं अल्फाज को थोड़ा मरोड़ रहा हूं, उनने बिल्कुल साफ दो टोक अल्फाज में कहा कि वो सही थे, मैं गलत था। वो सही कह रहे थे और मैं गलत था। मैंने जहां इन्वेस्टमेंट की वो जगह ठीक नहीं थी। उसके बाद उनको आगे जब पूछा गया कि क्या कहना है आपका, देवेंद्र सिंह राणा जम्मू डिक्लेरेशन की बात कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि देवेंद्र सिंह राणा ने भी बाकी लीडरों की तरह समझ लिया है, मान लिया है कि जम्मू सिर्फ एक छोटा सा इलाका है और उस छोटे से इलाके में जो थोड़े से लोग रहते हैं उन्हीं थोड़े से लोगों को लेकर सोचना, विचारना, उन्हीं थोड़े से लोगों को लेकर विचार बनाना, उन्हीं थोड़े से लोगों को लेकर सोचना, ये सब कुछ देवेंद्र राणा कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि वो जो जम्मू डिक्लेरेशन की बात कर रहे हैं वो फिरका परस्ती की बात कर रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं अपने एक साथी के बारे में जो पार्टी में मेरे साथ था, मेरा कलीग था, अब उसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहता हूं। मैं उसके साथ अब इस विरोधाभास में नहीं पड़ना चाहता हूं, उसके साथ अब मुकाबला नहीं करना चाहता हूं कि आपने क्या कहा है और आपने क्यों कहा है। उन्होंने कहा मुझे लग रहा है जो जम्मू डिक्लेरेशन की वो बात कर रहे हैं वो जम्मू डिक्लेरेशन जो है कम्युनल है। ये बात Omar Abdullah ने वायर के इंटरव्यू में कही। लेकिन इस इंटरव्यू में सबसे खा-, खास बात ये थी कि वो विजिबली बड़े अपसेट थे, बड़े दुखी थे, बड़े परेशान थे। सुरजीत सिंह सलाथिया को लेकर और देवेंद्र सिंह राणा को लेकर, दोनों को लेकर एक ही बात Omar Abdullah ने कही कि मैं दुखी हूं, मैं आहत हूं, आहत इस बात से हूं कि 22 साल जिस रिश्ते में मैंने इन्वेस्ट किया, 22 साल के बाद वो रिश्ता मुझे छोड़कर चला गया, पीछे मुड़कर भी नहीं देखा, बात भी नहीं की, बताया भी नहीं। और साथ में ये भी कहा कि सियासत में, राजनीति में ना तो पक्के दोस्त होते हैं, ना ही पक्के दुश्मन होते हैं। जो आज आपके दोस्त हैं कल दुश्मन होंगे, और जो कल आपके दुश्मन हैं वो आज आपके दोस्त हो सकते हैं। ये बात भी उन्होंने कही। इशारे बहुत तरफ उन्होंने किए हैं, लेकिन बड़ा इशारा ये किया कि 22 साल जिस रिश्ते में मैंने इन्वेस्ट किया, और ये बात भी बरमला कही कि साजिशें हो रही थी पार्टी में, बड़ी बार साजिशें हुई देवेंद्र सिंह राणा के खिलाफ, मैंने उन साजिशों से भी देवेंद्र सिंह राणा को बचाया, लेकिन मैं गलत था, वो लोग सही थे जो मुझे उस समय ये, ये कह रहे थे। और अंग्रेजी में एक लाइन कही, he has made the bed, now he has to lie on it. अब उसने खुद अपने लिए ये बिस्तर तैयार किया है, अब इस बिस्तर पर उसे लेटना है, अब इस बिस्तर पर उसको आराम करना है। यानी साफ तौर पर ये फैसला उनका अपना है, और जो ये फैसला किया है अब इसी फैसले के साथ उनको आगे बढ़ना है। सियासत बड़ा अजीब खेल है। कल तक देवेंद्र सिंह राणा Omar Abdullah की जान हुआ करते थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस में ये बात बड़ी आम है और बरमला है। आज नेशनल कॉन्फ्रेंस के तमाम लीडरान ये कह रहे हैं कि अगर आपको Omar Abdullah तक जाना होता तो वो रास्ता देवेंद्र सिंह राणा के जरिए के यहाँ से जाता था, अगर आपको डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तक पहुंचना होता तो वो रास्ता भी देवेंद्र सिंह राणा के यहाँ से जाता था। और कई नेताओं ने तो ये तक कहा कि रोड ब्लॉक तक कहा कि हमने जब भी Omar Abdullah तक पहुंचने की कोशिश की, अगर कोई एक आदमी था जिसने हमें पहुंचने नहीं दिया वो देवेंद्र सिंह राणा था। इससे आप यकीन कर स-, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Omar Abdullah किस इंतहा दर्जे की मोहब्बत और किस इंतहा दर्जे का यकीन और भरोसा देवेंद्र सिंह राणा में करते थे। जम्मू डिक्लेरेशन की आवाज क्या उनने दी, क्या बात उन्होंने जम्मू संभाग की करनी शुरू कर दी, क्या उनने वो कहानी छेड़ दी जो कहानी आपको कश्मीर संभाग की से जो पॉलिटिकल पार्टीज ओरिजिनेट होती हैं, उन पॉलिटिकल पार्टीज के साथ जुड़कर जो कहानी आप नहीं सुना सुना सकते, जो किस्सा आप नहीं सुना सकते, वो किस्सा छेड़ दिया देवेंद्र सिंह राणा ने, वो राग छेड़ दिया देवेंद्र सिंह राणा ने। उन्होंने कहा कि मैं जम्मू की बात करूंगा, जम्मू संभाग की बात करूंगा, जम्मू संभाग को मजबूत करने की बात करूंगा। और वो जो मेमोरेंडम लेकर गए हैं डीलिमिटेशन कमीशन के सामने, वो जो मेमोरेंडम डीलिमिटेशन कमीशन को सौंपा है, फटाफट यही हुआ। वो शख्स, जिस शख्स को कल तक सेकुलरिज्म का अलम्बरदार कहा जाता था, जिस शख्स को कल तक ये कहा जाता था कि सेकुलरिज्म शुरू भी इसी पे ख़त्म होता है, ख़त्म भी इसी पे होता है, आज वो शख्स जो है वो फ़िरका परस्त सिर्फ और सिर्फ इसलिए हुआ है, कम्युनल सिर्फ और सिर्फ इसलिए हुआ है क्योंकि उसने जम्मू की बात करना शुरू की है, जम्मू संभाग की बात करना शुरू की है। हालांकि देवेंद्र सिंह राणा ने अपनी तकरीर में भी ये बात कही, उन्होंने जब भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन किया वहां पर भी उन्होंने एक बात बरमला कही, वो उन्होंने ये कहा कि जम्मू से एक आवाज़ उठे, जो आवाज़ Jammu Kashmir को इकट्ठा करने में, Jammu Kashmir को एक रखने में, Jammu Kashmir को मजबूत करने का काम करे, वो आवाज़ जम्मू से उठे। ये बात कही और इस बात पर बातें कहां तक पहुंच गई कि देवेंद्र सिंह राणा को नेशनल कॉन्फ्रेंस छोड़नी पड़ी, इस्तीफा देना पड़ा और भारतीय जनता पार्टी में वो ज्वाइन किए। और ये शायद पहला एक, पहली ऐसी ज्वाइनिंग थी और पहला पार्टी का ऐसा छोड़ना था जहां पर जाने वाला गया भी और बताया भी नहीं गया मैं गया क्यों, और निकलने वाला निकल भी गया, उसने बताया भी नहीं कि मैं निकला क्यों। और जहां से निकला उस घर के घर वालों से जब पूछा गया कि भाई ये बताइए निकला क्यों, तो उन्होंने कहा कि अपनी कोई ज़ाती कुछ परेशानियां हो सकती हैं जिनके चलते उन्होंने पार्टी छोड़ी है। लेकिन ये दबे लफ्ज़ों में मोहब्बत का इकरार, वहाँ भी मोहब्बत यहाँ भी मोहब्बत, दिलों में प्यार दिलों में मोहब्बत, लेकिन कुछ तो मजबूरियाँ रही होंगी, वरना यूं ही कोई बेवफा नहीं होता। ये बड़ा एक मशहूर सा, मशहूर सी लाइन है कि यूं ही कोई बेवफा नहीं होता, कुछ तो मजबूरियां रही होंगी। तो कुछ तो मजबूरियां रही होंगी जिसके चलते जो जानकारी हमें पहुंची उसमें यही था कि जम्मू डिक्लेरेशन की बात की, डीलिमिटेशन कमीशन के सामने जो उन्होंने मेमोरेंडम रखा, जिसमें मेमोरेंडम में उन्होंने जम्मू संभाग को मजबूत करने की बात की, जम्मू संभाग को एडुकेट पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए, ये बात की। ये बातें जो हैं नागवार गुजरी पार्टी रैंक एंड फाइल को, ये बातें नागवार गुजरी हेडक्वार्टर को, ये बातें नागवार गुजरी कश्मीर को, श्रीनगर को। और जब मैं श्रीनगर की बात कर रहा हूँ तो मैं आम लोगों की नहीं बल्कि मैं उन सियासी लोगों की बात कर रहा हूँ जिन सियासी लोगों ने ये तय किया कर रखा है सालों से कि कोई भी नैरेटिव अगर शुरू होगा, कोई भी कहानी अगर शुरू होगी, कोई भी किस्सा अगर शुरू होगा, किस्से की शुरुआत कश्मीर से ही होगी। और उस किस्से की शुरुआत जब कश्मीर से होगी, आपको सिर्फ उस किस्से की शुरुआत के बाद जब वो किस्सा चलना शुरू हो जाए, आप सिर्फ उसमें शामिल हो सकते हैं। शामिल होकर आप भी अपना छोटा मोटा जो रोल आपका बनता है वो करिए, लेकिन आप फ्रंट फुट पर आकर खेलने की बात न करें, आप जम्मू संभाग से कोई नैरेटिव शुरू करने की बात न करें, क्योंकि अगर आप जम्मू संभाग से नैरेटिव शुरू करने की बात करेंगे तो आपको फिरका परस्त कह दिया जाएगा, आपको कम्युनल कह दिया जाएगा। यही देवेंद्र सिंह राणा के साथ भी हुआ है कि उनको आज फिरका परस्त कह दिया गया, उनको आज कम्युनल कह दिया गया, उनके जम्मू डिक्लेरेशन को लेकर ये बात कह दी गई पार्टी के वर्किंग प्रेसिडेंट ने, उनके करीबी दोस्त ने, कि 22 साल एक रिश्ते में मैंने बहुत कुछ इन्वेस्ट किया था और 22 साल के बाद मुझे ये पता चला कि वो रिश्ता तो मेरा था ही नहीं। तो देवेंद्र सिंह राणा के ऊपर दिल खोल कर बोले हैं पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के कार्यकारिणी अध्यक्ष Omar Abdullah. वायर पर इंटरव्यू है, देखिएगा जरूर। मगर वही बात जिस पर उन्होंने ख़त्म किया, उन्होंने कहा सियासत एक ऐसी चीज़ है, यहाँ न कोई पक्का दोस्त ना कोई पक्का दुश्मन। चेहरे पर भाव थे, भाव साफ बता रहे थे कि दिल टूटा है और दिल बहुत बुरे तरीके से टूटा है कि यार बिछड़ा है और यार ने बिछड़ते बिछड़ते ये भी नहीं बताया कि आखिरकार बिछड़ने की वजह क्या है।